तो आज की हमारी इस ओनलाइन क्लास में हम आपके साथ डिस्कॉस करने जा रहे हैं वी वी ए माइक्रोग्स पावर सरी माइक्पूलगा इड्वान्स एक्सल्बित फॉर्मुला इसमें बात करेंगे कंदीशनल फॉर्मेटिंग से हमने कंदीशनल फॉर्मेटिंग की तो लास क्लास है हमने बताया था कि जो मोस्ट यूजिस क्वांड है उसको कैसे अप्लाइ करते हैं अब हम बात करेंगे इसकी अंदर के चीज़े जिसे कि यहां पर आपको गेटर देंट तो है बट गेटर देंट एंट इक्वल को इसकी अ कि अनुजिस के तो जैसे मांडी जी कि मुझे यहां पर टीच बिच्वल से लेकि साथ हजार वाले को हाइलाइट नहीं करना है वाकि सब को करना है तो मैं यहां पर मूरूल्स में जा निव रूल्स में गया और यहां पर नॉट बिट्विं दिया यहां पर अपनी तीगर सब्सक्राइब कर दिया 30,000 से 80,000 और हमने फॉर्मिट में दिया और फिल में हमने अपनी कलर को फिल कर दिया ठीक है तो 30,000 से 80,000 के अलावा जो भी है वो सारा हाई राइन हो जाएगी इस तरह से आप सारी चीजे दें सकते हैं तो इसमें और क्या है यहां पे आपके पास क्या से अलावा एक ख़िए और करते हैं चाबाव मैंने आपको निलता जुलता चीजए लेले की आपको ब्हुते की वहां है इसे फोल एजामपर, कि यहां पे नेरा नाम जे है, कहीं पे सुधीत कुमार है, और कहीं पे सिर्फ सुधीत है, और कहीं पे, कहीं पे दिया हुआ है, कुमार सुधीत. हम गोलते हैं कि जो नाम सुजीत से स्टार्ट है उसको हाईलाइट करें। सुजीद इसके अंदर में है उसको हालाइट में करना चाहिए तो उस केस में हम क्या करेंगे जाएंगे जाएंगे मोह रूट में यहां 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 पर पंटेन में और यहां असेपिक टेस्ट और यहां पर पर कंटेन में प्यगें में और यहां पर हमने आदिया सुजीद छिक्षिए अधिजी ज्वाइन आओडियो कि तेरे चीज़ना आँ आँ June बेंच लग बेंच तो यहां तरह में दिया and okay किया, जैसी इसको हम okay करेंगे, तो हमारा से सुची थालेट होगा, यह हमारा begin with था, इसमें all आते हैं, all tech है, तो इसमें text था, टेक्स में हम बात करते हैं, blank, date offering होई है जो आपने बाहर परा था, इसे कोई चैसर नहीं है, blank, इसे blank cell को highlight करेगा, और no blank, blank के अलावा highlight करेगा, error, error में हम आपको कुछ समधा सकते हैं, तो आप लोग अपना report बगर बनाते हैं, तो उसमें बहुत सारे जगोर पर एनने का error आत है, बट मैं उस formula को नहीं उच करना चाहता हूँ, मैं चाहता हूँ कि visual ही दा हूँ, जो इनने आपको दिखला है, वो visual ही नहीं नहीं, value, visual है, तो मैंने अपने area को select किया, और गया new rules में, new rules पे गया, और इस new rules पे हमने क्या किया, यहां पे error बुझ लेकर, फिर मैंने format पे गया, और हमने बोला कि इसकी जो background color है, वो white है, तो हमने इसकी font color को भी white कर दिया, background white रहेगा, font white रहेगा, तो white पे white दिखेगी नहीं, font किसका white होगा, सिर्फ errors की white होंगे, ok करता हूँ, and ok करता हूँ, देखिए, जितना भी error है, यहां पे आपका white होगे है, ए्यक्ष थाफण स्वेश्ट का कड़ को बेंडे subjects, करता है, यहां थाच्स, वीर उने खाफ़ यहां-वग? इसमें गाया नहीं हुआ है आप देखेंगे कि इसमें है बट विजबल नहीं करता है कि हम इसका करते हैं उसके बाद आवा आते हैं इसमें कुछ नहीं है अब यहां पर आगे आपके साथ है फॉर्मल अब हम बात करते हैं कि जैसे कि हम फॉर्मुला की अकॉर्डिंग हाइलाइट करना चाहते हैं मैं इसके लिए एक निया के लिता हूं जैसे कि मैंने यहां पर रैंडबिट्मीन का फॉर्म लगा के कुछ रैंडम नंबर लेता हूं अब इस रैंडम नंबर जो हमने लिया है इस रैंडम को मुझे हाइलाइट करना है कि यहां पर मैं सर्च करता हूं इस सर्च मैंने बहुत है कि 50 जहां जहां है वह हाइलाइट हुआ है तो सिंपल है इसके लिए कुछ की करना है एरिया सेलेक्ट कर ले और कंडिशन पर मैंटिंग में से अब इकपल टू करते हैं यहां पर आप सिर्फ बैलू ही नहीं लिख सकते हैं यहां पर आप इसी सेल का रिफट्ट भी दे सकते हैं तो मैं आइसको लेफट्रेंच दे आद अब मैं यहां पर हेक्ट्रक्रता हूँ तो एक हेलाइट होगा नाइन्ट्रि करता हूँ तो नाइंट्रि होगा और स stall करता हूँ गहाँ ゃो 74, 74, 73 यो भी है को आपका हैलाइट लेकिन मैं कुछ और करना चाहता हूँ, मैं चाहता हूँ, कैलकुलेशन करना हूँ, मतलग, कि सेलरी बोनस ओवर टाइम की टोटल का 10% है, कि टोटल का 10% अगर 50,000 से उपर होता है, तो मेरा नम हाईलाइट हो जाया, तो अभी तक हम ने जो कया, क्या किया, हमने जहां पर condition लगाया, उसी को हाईलाइट किया, बट यहां पर क्या है, कि हम condition कहीं और कलंठीशन क्लर करना चाहता है। इसके लिए हम formula इस्तिमाल करेंगे और यहां देहां लिखेगा कि आप जब भी formula इस्तिमाल करें तो एक single cell को select करें फिर मैं new rules, use formula और यहां पर सबसे पिले तो मुझे total निकालना है तो मैं यहां पर sum का formula अपलाए करता हूँ और total को select कर लेता हूँ अब बुलता हूँ कि क्या है greater than, 10% पी लिखाना है, 10% greater than 5000 है अगर ऐसा है तो इसकी background color green हो जाए अब यहां पर देखिए एक चीज की dollar sign लगा है यहां तो मैं स्टार्टिंग की classroom आपको बताया था कि जिसके dollar sign लगा है इसका मतलक कि absolute है, freeze है नीचे जब उसको हम ड्रैग करेंगे, तो कि अभी जो हम लगा रहे हैं वो सिंगल सेर, B2 पर लगा रहे हैं यहां पर लगा है तो यहां से dollar sign में हटा जते हो, मैं column की हमें हटाता हूँ, column की दुर्वत प्रोक के ब्रोक हटा जाए फिर मैं यहां से format filter से लिया, आप चाहओ तो इस column को paint करें, यहां फिर पूरा data paint कर देए, तो उसका data highlight हो है उस तरह से एक कंडिशन से पूरा कर पूरा डीटा आपका है अब इसके और भी बहुत सारी यूजिज हैं जैसी फोर एक्जांबर याद होगा आपको कि मैंने आपको रिमूर दुब्लिकेट में मौईल लंबर के बारे में बताया था कि अगर मौईल लंबर दुब्लिकेट ह कंडिशन अप्लाई किया तो इसमें दिक्कत क्या था कि अगर मैं दो लिखता हूं तो मेरा दोनों हाइलाइट होता है या वह से ज़्यादा लिखता हूं तो हाइलाइट होता है इसमें हमें दिक्कत दे जाता है कि कि किसको रखिया और किसको छोड़े यहां पर हम चाहते ह इसको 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 इस तो सिर्फ इसको हाइलाइट करना चाहिए नगी उठोगा जाए तो कैसे करेंगे चलिए इसके लिए हम कुछ तरीका ढूंदे है हमारे पाल से एक फॉर्मॉला होता है काउंट इफ का काउंट इफ को एक रेंज दे दिजिए उसमें वैलो दे दिजिए तो काउंट रहन के बताता है कि यह तीन बड़ काउंट है तीन बार रेपिटेद है यह आपका दो बार है और यहां सब जगह यह की रिजल्ट आपको देगा ऐसा नहीं यह की अलग लग लग लेकिन मुझे count को चाहिए लेकिन इस पर one चाहिए इस पर two चाहिए इस पर two चाहिए इस पर three चाहिए इस तरह था कि मैं condition को बोरू कि जरे लिए दर वन बाले का है यह चीज हो सकती है इसके लिए हम count if का इस्तमाल करेंगे बट count इस लगाने में फोला सा हम इस तुरीक का इस्तमाल करेंगे A2 से लेकि कॉमा यह हमने पोला कि A2 यहां पर देखिए, A2 से A2 कॉमा A2, मतलब कि हम काउंट इसी में कर रहा है और पहले वाले A2 को आप फ्रीज कर देखिए, जब इसको काउंट करके नीचे के पर प्रेज करते हैं, तो क्या होगा, यहां पर देखिए, कि यहां वार यह 2 क्यों कि इसको काउंट कर रहा है और अपने से उपर वाले वैलो को करना है, तो हम जानते हैं, जब भी हम कॉपी पेस्ट करते हैं, तो फॉर्मूला हमारा इंप्रीज होता है, यह हमारा A2 से A3 है, यह इंप्रीज हुआ, तो A2 से A2 A2 था, अब A2 A3 हो गया, अब यहां पर तो इसी चीज़ को यहां पर हम यूज करेंगे, इसको कॉपी करते हैं, इसके उपर, इसके उपर, कंडिस्न फॉर्मेंटिंग में न्यू रूल्स लगाते हैं, यूज फॉर्मूला, और यहां पर बोलते हैं कि गेटर दैन, वन होना चाहिए स्टारिकर, और कंडिस्न ने हम रेत लेते हैं, इसमें बागी सब ठीक है, ओकी किया, और इसको फॉर्मेट पेंटर से हम पेंटर लेते हैं, बड़े कोई फॉर्मेट कर नहीं हो, अब हो गया, तो अब हो गया, तो अब हो गया, तो अब हमारा पहला लंबर हाइलाइट ने होगा, तो इस समझ गाया, किसी होगी स्थाया, डाउट, अजेट जी, कमलेट जी, पाकाज जी की डाउट आपको? कि की ए? कि की ए? कि की ए? कि ए? अब इसमें आग मॉवाइल नंबर की बात हो रही है, तो मेरे पास एक और तरीक, एक चीज और है, कि मैं मॉवाइल नंबर देता हूँ, कि मैं चाहता हूँ कि कोई भी मॉवाइल नंबर दस डिजी से जादा या कम लिखे, तो हाइलाइट, तो पहले हमें इस पता रहना हूँगा, कि सिस्टम में दस डिजी से जो मॉवाइल नंबर कम या जादा लिखा हूआ है, एक ऐसे पता चाहिए, इसके लिए हम फार्मॉला लगाएंगे, लेन का, हम इसको सेलेक्ट किया, लेन होताता है, कि कितना दिजी से, तो not equal to 10 करना है, तो हमने condition formatting के new rules पे गया है, use formula और यहां पे भूने, कि lane, lane, और हमने e2 को सेलेक्ट कर दे, not equal to, और यहां के अंटेन करते हैं, तो problem क्या है, कि अगर e2 अगर blank होगा, तो क्या होगा, result आपका 0 है, ठीक है, और 0 भी आपका blank, जीव भी आपका not equal to 10 है, तो यह आपको blank सेल को भी highlight कर देगा, माफ कीजिए रहा, मैं गरत बोल गया, तो मैं चाहता हूँ कि जिसकी lane not equal to 10 और साथ में जिसकी lane greater than 0 है, कि मैंने इसको okay किया, अगर मैं format printer से नीचे कितना paint करोगा ना, एक color भी highlight होगा, एक blank सेल को भी highlight होगा, ऐसा क्यों किया, क्योंकि जब इस पे हम lane का formula apply करेंगे, तो यह आपका 0 आ रहा है, not equal to 10, तो 0 भी तो not equal to 10 है, मुझे इसमें दो condition दाल रहे हैं, तो दो conditions के लिए हमने यहां पर formula लगाया and का, और यहां पर बोला, कि lane a2 is not equal to, sorry, greater than 0, greater than 0, ताकि कोई type होगा, उसको apply किया, अब देखेंगे, अब कोई भी person इसमें गलत number दालेगा, वो highlight होगा, ऐसे ही अगर मालेजे कि यहां पर account number दिया होना है, और मुझे यह चेक करना है कि किसी ने number भी डाला है ना, टेक्स तो किसी नहीं डाल दिया है, मुझे तो बहुत साथा डाल कि HDFC account number डाल दिया, तो इससा नहीं डालना चाहिए, तो इस cell में text डाला है या number डाला है यह बताँ चलेगा, इस text formula यहां पर आपको false दे रहा है, मतलग कि number है, text डालते ही true दे और आपका conditional formatting true पे ही work करता है, तो formula में जाते हैं, यहां पर हम देते हैं equal is text और bracket ओपर करते हैं, इसको select करते हैं, अब गोलते हैं, बस true false दिरेंगे जरूत नहीं, तो true होगा तब आपको से बीच जाएगा, और मैं यहां से dollar हटाने को, format से लिए गया, और यहां पर हमने color करते ही, अब यहां पर जैसे ही text लिकूंगा highlight हो जाएगा, number लिकूंगा highlight नहीं हो, तो akab जी, akil जी, kamil जी and shivastab जी, पर doubt इसमें और भी example हो सकता है, बट problem क्या है कि हमने अभी तक, हमने अभी तक जो है, क्या बोलते हैं, formula नहीं सीखे हैं, तो जैसे मैं बताया कि तीन classes होगी, एक class आपका hold होगा, जहां formula सीखेंगे तो इसमें बहुत साए complicated formula लगाएंगे, और फिर इसके बारे में जानेगे, तीक है सर्थ, फिल्हान आप लोगों के पाथ जो formula की knowledge है, उसकी according मुझे conditional formatting के, पांच से दस इजाम पर बनाके भीजी हैं, फिल्हान हम बात करें, protection method भी, कल्की class हमारी होगी, कि एक्सल सीख को कैसे protect करेंगे, ओ कि takeaway भाओ, कि झाए, झाल कि, गैए, की दो के समया की वाओ,